नमस्कार, मैं बलजीत ढाका Pinnacle Coaching से आपका स्वागत करता हूं। और बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए न्यूज़ है, ये न्यूज़ है, जैसा आप जानते ही होंगे कि आज तेरह तारीख को, तेरह सितंबर को अनाउंस होना था, आपकी रिलीज होनी थी final answer key S S C C H S L tier one से रिलेटेड। जैसा आप जानते हैं कल रिजल्ट आ गया था, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट को ये पता नहीं था कि उनके फाइनल मार्क्स है वो कितने बन रहे हैं, वो मंजिल से कितनी ज़्यादा दूर है, कितनी ज़्यादा नज़दीक है। तो आज आपकी फाइनल आंसर की है आ गई है, आप अपने आंसर की जरूर चेक कर लीजिए। कहाँ पे आपको चेक करनी है, थोड़ी जो डिटेल है मैं आपको बता देता हूँ कि क्या नोटिफिकेशन आया है। अभी नोटिफिकेशन ये रिलीज हुआ है जिसमें ये बताया गया है कि तेरह नौ को जो आंसर की आनी थी वो आ गई। इस लिंक पे जाना है आपको, और ये लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, नीचे कमेंट सेक्शन में भी दे रहा हूँ, और यहाँ पे कम्युनिटी टैब में भी आपको लिंक मिलेगा, वहां से भी देख सकते हैं। आपको एसएससी की वेबसाइट पे जाना है और वहां से आपको सीधा मिल जाएगा ये लिंक भी, तो वहां से भी जा सकते हैं। जैसे इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से मिलेगा, आपको अपनी यूजर आईडी और पासवर्ड इस्तेमाल करके हुए लॉगिन करना है, और ये एक महीने के लिए आपके लिए लिंक खुला रहेगा। मतलब कि आप अपनी जो फाइनल आंसर शीट है, फाइनल आंसर शीट का मतलब क्वेश्चन पेपर में कौन सा आपने आंसर करेक्ट किया था और फाइनल आंसर था कौन सा, ये आपको नजर आएगा। मतलब क्वेश्चन पेपर भी आपको मिल जाएगा और कितना स्कोर आपने किया ये भी आप उससे अंदाजा लगा लेंगे, ठीक है। और ये सारी चीजें आपको अवेलेबल होगी। अब आ जाता है कि जो बच्चे उनतीस तारीख को, ये टायर टू का एग्जाम कब है, टायर टू का एग्जाम उनतीस तारीख है, जिनका ये क्वालिफाई हो गया है, ये उनतीस नौ दो हजार उन्नीस दो हजार उन्नीस को आपको ये टेस्ट देना है सी एच एस एल का। लगभग चौदह पंद्रह दिन के आसपास, तेरह चौदह दिन के आसपास बचा हुआ है। रीजनेबल टाइम है। एक दिन में अगर आप पाँच छह घंटे या सात घंटे भी पढ़ते हैं तो लगभग सत्तर अस्सी घंटे टाइम आपके पास है। और अगर इसका सदुपयोग पूरा अच्छी तरीके से किया जाए, ढंग से किया जाए, तो आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो सकती है। लेकिन बच्चे क्या है, भटक जाते हैं, इधर भटक जाते हैं, उधर की भटक जाते हैं, लेकिन वो तैयारी कम करते हैं और इसकी चुगली चागली ज़्यादा करना स्टार्ट कर देते हैं। तो बेटर ये है कि आप अपनी तैयारी पे फोकस कीजिए। सी एच एस एल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टायर वन था दो टू हंड्रेड मार्क्स का, लेकिन जो टायर टू है वो अब डिसीजन गेम चेंजर होने वाला है, डिसिसिव होने वाला है। टायर टू हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है। तो ये सोचिए कि एक बटे तीन वेटेज तो टायर टू की होने वाली है। तो अभी भी गेम ओवर नहीं हुआ, बहुत ओपन है अभी भी। अगर आप प्रोफेशनल हेल्प लेना चाहते हैं, पिनेकल के साथ जुड़ना चाहते हैं, तो आप ये नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं चौदह सितंबर से, जिसमें सत्तर घंटे में एक स्मार्ट कोर्स के रूप में हमने इसको कन्वर्ट किया है। सत्तर घंटे में इंटेंस प्रिपरेशन आप कैसे कर सकते हैं, जिसमें कि बीस टेस्ट भी होंगे शामिल। मैं पूरी डिटेल एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि सत्तर घंटे में हम क्या क्या करवाएंगे और आप इसका कैसे फायदा उठा सकते हैं। तो जिनको ये ज्वाइन करना है, हमारा S S C C H S L tier two descriptive वाला बैच वो ज्वाइन करें, और उसी में आपको सत्तर घंटे का ये इंटेंसिव कोर्स है, सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज करके दिया जाएगा। वो आप ज्वाइन करके अगर आप हमारी हेल्प लेना चाहते हैं तो इस तरह से आप हमारी हेल्प भी ले सकते हैं। तो इस प्रेजेंटेशन में इतना ही। Thank you very much for watching this. और मैं इस कोर्स के बारे में एक वीडियो और बनाऊंगा, वो आप देख सकते हैं। Thank you very much.